पार्थिव शिवलिंग का निर्माण सुख समृद्धि और मनोकामना पूर्ति के लिए किया जाता है, लेकिन यदि हमारे शिवलिंग निर्माण में कोई क्रैक्स आ जाता है या सूखने के बाद कोई क्रैक्स आ जाता है तो इससे हमारा भाग्य क्षीण होता है। और दूसरा, शास्त्रों के अनुसार पार्थिव शिवलिंग निर्माण के समय हमें कुछ बातों का ध्यान रखना होता है। यदि हम इन बातों का ध्यान नहीं रखते हैं तो इससे हमें पाप लगता है और हमें जीवन में परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ये दोनों बातें मैं आपको कि मिट्टी कैसे तैयार करनी है और हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ये दोनों बातें साथ के साथ बताती चलूँगी। मैं एक दिन पहले मिट्टी लेकर आई, गंगा जल से उसका सिंचन किया और रात को ही मैंने एक लोटे में पानी रख दिया था गंगा जल मिलाकर रसोई घर में अपने मटके के पास, और एक प्लेट में एक चावल का दाना या फिर पांच चावल के दाने उसके ऊपर रख देने चाहिए। इससे हमारा कोई भी पूजा की सामग्री जो है वो बिल्कुल संपूर्ण हो जाती है। और रसोई घर में रखने से क्या फ़ायदा होता है कि हमारे जो पितृ देवता हैं और लक्ष्मी माता है उनका भाव भी इस जल में आ जाता है। हम साक्षात भगवान भोलेनाथ का स्वरूप तैयार करने जा रहे हैं, तो इसके लिए हमें क्या ऐसी पूजा सामग्री है जो भोलेनाथ बाबा को बहुत प्रिय है वो इसमें हम ज़रूर मिलाएंगे। तो सबसे पहले मैंने इसमें भस्म मिलाया, फिर थोड़ा रोली और जो चंदन है जैसे सफ़ेद चंदन और लाल चंदन और थोड़ा सा इत्र, कॉटन पे इत्र लगाकर वो भी मैं इसमें मिक्स करूँगी। तो शिव महापुराण के अनुसार यह चीज़ें इसमें मिलाना बहुत ज़रूरी है। और गंगा जल से सबसे पहले तो गंगा जल से शुद्धिकरण करना ज़रूरी होता है। शुरू में मैंने इस मिट्टी में पानी मिलाकर जो इसको छोड़ा था उसके सात आठ घंटे बाद या फिर नेक्स्ट डे हमें मिट्टी को तैयार करना है। तो ये सामग्री मिलाने के बाद यानी कि सात आठ घंटे के बाद ये सामग्री मिलाने के बाद अब मैं इसमें कॉटन मिला रही हूँ। कॉटन के मिलाने से क्या होता है कि इस मिट्टी में कोई भी क्रैक्स नहीं आएगी। और पहले पानी मिलाकर छोड़ने से भी क्या होता है कि जो हमारी मिट्टी की कोई गांठ होती है तो वो भी इसमें नहीं रहेगी, वो बिल्कुल अच्छे से नरम हो जाएगी और हमारी मिट्टी बहुत ही अच्छी तैयार हो जाएगी। इस मिट्टी को मिक्स करते समय कोई कंजूसी नहीं करनी है, इसको बिल्कुल अच्छे से तैयार करना है। और यह मिट्टी तैयार करने के बाद दो दिन बाद हमें शिवलिंग का निर्माण करना है। एक दिन बाद भी हो जाता है, लेकिन अगर हम दो दिन बाद करते हैं तो ज़्यादा अच्छी मिट्टी तैयार होती है। यहीं पर वैसे अगर हम कोई और चीज़ बनाते हैं तो हम इसमें तेल भी मिक्स कर सकते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसा ना हो कि कोई ऑब्जेक्शन करे कि इसमें सरसों का तेल क्यों मिलाया। जैसे सरसों का तेल मिलाना इसमें बेटर रहता है, इससे मिट्टी बहुत बहुत अच्छी तैयार होती है, हाथों पे ज़रा भी नहीं लगती। लेकिन कुछ लोग जैसे अगर पसंद नहीं करें तो यहाँ पर फिर बनाते समय मैं देसी घी मिलाऊंगी। देसी घी मिलाने से एक तो वो बहुत ही चिकनी हो जाएगी, हाथों को भी बिल्कुल भी नहीं लगेगी।
तो अब हम बाबा का स्वरूप तैयार करने जा रहे हैं, तो थोड़ी सी पूजा सामग्री यहाँ भी हमें तैयार करनी है, यानी एक दीपक तैयार करना है। दीपक के नीचे थोड़े से अक्षत रख के और एक फूल रख के यहाँ पर हम जोत जलाएंगे, क्योंकि जब भी हम कोई नया कार्य स्टार्ट करते हैं तो उसके समय भी हम पूजा अवश्य करते हैं। तो यहाँ पर तो हम साक्षात भगवान का निर्माण करने जा रहे हैं, तो यहाँ पर दीपक जलाना अनिवार्य है। कुछ मीठा प्रसाद भी रख लेंगे और बाबा वासुदेव को बनाने के लिए दो लौंग या फिर दो काली मिर्च रखेंगे और एक दुर्वा रखेंगे जो हमारे वासुदेव हैं उसको लगाने के लिए। अब ये मेरी मिट्टी है, नेक्स्ट डे ही मैंने शिवलिंग बनाया। अगर बल्कि दो दिन बाद बनाती तो शायद और भी ज़्यादा अच्छी तैयार होती, तो मुझे थोड़ा सा जल्दी थी इसलिए मैंने नेक्स्ट डे ही अपना शिवलिंग बनाया। अब मैं लूँगी एक बेलपत्री और बेलपत्री को हमें सीधा रखना है, यानी चिकने भाग की तरफ रखना है, हमें उल्टे भाग की तरफ नहीं रखना। और शिवलिंग के निर्माण के समय सबसे मेन बात कि हमारा जो बेलपत्री है उसका मुख नॉर्थ दिशा में होना चाहिए। यहाँ पर मैं गंगा जल से शुद्धिकरण कर रही हूँ और शुद्धिकरण के बाद अब हमारी जो मिट्टी है इसको एक बार और बहुत अच्छे से हमें मिक्स करना है, बिल्कुल अच्छे से। जितना ज़्यादा अच्छे से मिक्स करोगे उतनी ज़्यादा अच्छी मिट्टी तैयार होगी। अब यहाँ पर मैं हाथों पर थोड़ा-थोड़ा देसी घी लगाकर बाबा भोलेनाथ का स्वरूप तैयार कर रही हूँ। और यहाँ पर भी मेन बात क्या है ध्यान रखने की कि जो शिवलिंग है यानी बाबा भोलेनाथ का जो स्वरूप है सबसे पहले वो तैयार करना होता है और फिर जो माता का हस्त कमल है दूसरे नंबर पर ये तैयार करना होता है और तीसरे नंबर पर जो विष्णु भगवान का हस्त कमल होता है यानी कि डमरू के स्वरूप में जो शिवलिंग के नीचे आकार होता है वो बनाना होता है। तो अभी आप देख रहे हैं कि किस तरह से मैं माता का हस्त कमल बना रही हूँ। बिल्कुल इसी तरीके से बनाओगे तो आपका बहुत ही अच्छा शिवलिंग तैयार होगा, इसमें कोई भी क्रैक्स नहीं आएगा और बिल्कुल ही स्मूथ ये मिट्टी आपकी काम करेगी। सीधा बेलपत्री का मतलब कि बेलपत्री का जो चिकना भाग होता है वो हमारा शिवलिंग से टच होना चाहिए, खुरदरा भाग नीचे की तरफ रखना है और उसके पीछे जो डंठल है उसको हम कट कर देते हैं, किसी चाकू का प्रयोग नहीं करना है। अगर आपको काटना है तो हाथ से ही काटना चाहिए। शिव महापुराण के अनुसार एक पंडित को सफ़ेद मिट्टी से शिवलिंग का निर्माण करना चाहिए और एक क्षत्रिय को लाल मिट्टी से और वैश्य को पीली मिट्टी से और शूद्र को काली मिट्टी से शिवलिंग का निर्माण करना चाहिए। इस बात को ध्यान में रखकर अगर हम शिवलिंग का निर्माण करते हैं तो हमें कई गुना पुण्य की प्राप्ति होती है। माता के हस्त कमल के निर्माण के समय हमें बीच-बीच में शिवलिंग उसके ऊपर रखकर ये आइडिया ले लेना चाहिए कि इतनी जगह ज़रूर बन जाए कि उसके ऊपर शिवलिंग भी आराम से आ जाए और वासुकी भी रखने के बाद जब हम जल से अभिषेक करें तो वो भी उसमें से आराम से उसका विसर्जन हो सके।
इस तरह से शिवलिंग और माता का हस्त कमल बनाकर किसी बर्तन पर थोड़ा सा घी लगाकर रख लेंगे ताकि वो आसानी से वहाँ से उठाया जा सके। और विष्णु भगवान का जो हस्त कमल है उसको रख के फिर उसके ऊपर शिवलिंग को स्थापित कर देंगे। वासुदेव को बनाते टाइम अंगूठे की हेल्प से हम आसानी से उसको आकार दे लेंगे। और शिव महापुराण के अनुसार शिवरात्रि के दिन यदि हम बारह ज्योतिर्लिंग बनाकर और उनके नाम बोलकर पूजन करते हैं तो हमें कई करोड़ गुना पुण्य की प्राप्ति होती है। तो इसलिए यहाँ पर मैं ग्यारह ज्योतिर्लिंग और बनाऊंगी, जो कि मैं साइड में रखकर अपने शिवरात्रि के दिन इनकी पूजा करूंगी। पार्थिव शिवलिंग का निर्माण महाशिवरात्रि, जो कि साल में दो बार आती है, एक हमारे इस फाल्गुन में और एक आती है हमारे श्रावण मास में। तो ये बात तो लगभग सबको पता है कि पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करके उसकी पूजा अर्चना और उसका विसर्जन किया जाता है। लेकिन दोस्तों, इस बात का भी हमें ज़रूर ज्ञान होना चाहिए, पता होना चाहिए कि हम पार्थिव शिवलिंग को अपने घर में यानी कि रात को भी रख सकते हैं या नहीं। तो जो हमारी महीने में, हर महीने में शिवरात्रि आती है, एक शिवरात्रि आती है हर एक महीने में, तो शिवरात्रि के दिन और दूसरा जो तीज होती है, छोटी तीज, बड़ी तीज, हरतालिका तीज, तो इनको हम अपने पार्थिव शिवलिंग को अपने घर में रात को रख सकते हैं और फिर सुबह उसका विसर्जन कर सकते हैं। और पार्थिव शिवलिंग का विसर्जन प्रदोष टाइम में ही किया जाता है, सुबह या फिर शाम को। बाकी किसी और दिन को शिवलिंग यानी कि पार्थिव शिवलिंग को हम अपने घर में नहीं रख सकते। यहाँ पर मैंने ये फूल इसलिए रखा ताकि मैं रख के अंदाज़ा लगा रही थी कि ऐसे आराम से इसके ऊपर रखा जाएगा और किसी कटर की हेल्प से हम इसके ऊपर डिज़ाइन भी बना सकते हैं जिससे हमारा शिवलिंग सुंदर लगे। और अब यहाँ पर हमारा शिवलिंग हो चुका है तैयार। मेरे बाबा का स्वरूप बहुत ही सुंदर बना है। दोस्तों, अगर आपको मेरी जानकारी थोड़ी भी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम नमः शिवाय। बाबा के सभी भक्तों को शिवरात्रि की शुभकामनाएं। आपका जीवन मंगलमय हो।